नमस्कार दोस्तों, आज हम पॉलिटी का वो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जहां से एग्ज़ाम में डेफिनेटली प्रश्न पूछे जाते हैं। कोई भी ऐसा एग्ज़ाम नहीं है जिसमें इस टॉपिक से प्रश्न ना पूछे जाते हों, हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। और टॉपिक का नाम है भारतीय संविधान के Mahatvpurn anuchchhed. इस वीडियो में हम उन अनुच्छेदों को अच्छी प्रकार से समझेंगे जहां से एग्जाम में बार-बार प्रश्न पूछे जाते हैं और अंत में संभावित प्रश्नों को, महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी पढ़ेंगे जहां से एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, वीडियो बहुत ही शानदार, बहुत ही ज़बरदस्त होगी। चलिए शुरू करते हैं। अनुच्छेद एक, संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। अनुच्छेद एक में भारत के नाम और उसके राज्य क्षेत्र के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद एक कहता है भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ है, यानी कि अनुच्छेद एक में हमारे देश के दो नाम बताए गए हैं, भारत और इंडिया। राज्य क्षेत्र की बात करें तो भारत का राज्य क्षेत्र क्या है? भारत में अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। अनुच्छेद तीन, नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन, यानी कि अगर नए राज्यों को बनाना है या फिर वर्तमान में जो राज्य हैं उनके क्षेत्रों, सीमाओं या फिर नामों में परिवर्तन करना है, नामों में बदलाव करना है, तो वो अनुच्छेद तीन के तहत किया जाएगा। और कैसे किया जाएगा? संविधान संशोधन के माध्यम से। संविधान संशोधन का उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किया गया है। और भारतीय संविधान में तीन प्रकार से संशोधन किया जा सकता है: संसद के सामान्य बहुमत द्वारा, संसद के विशेष बहुमत द्वारा और संसद के विशेष बहुमत तथा आधे राज्यों की सहमति के द्वारा। अनुच्छेद तीन में जो संशोधन किया जाएगा, यानी कि वर्तमान राज्यों का निर्माण करना है या फिर सॉरी नए राज्यों का निर्माण करना है या फिर वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या फिर नामों में परिवर्तन करना है, तो वो संशोधन साधारण बहुमत के माध्यम से किया जाएगा संसद के द्वारा। अनुच्छेद तेरह है, मूल अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियां, यानी कि अगर कोई भी ऐसी विधि है जो मूल अधिकारों से असंगत है, अर्थात मूल अधिकारों का उल्लंघन करती है या फिर उनका अल्पीकरण करती है, अर्थात कम करती है मूल अधिकारों को, तो उस विधि को वहाँ तक, जहाँ तक वो मूल अधिकारों का उल्लंघन करती है वहाँ तक उस विधि को समाप्त कर दिया जाएगा, उस विधि को अप्लाई नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद चौदह है, विधि के समक्ष समता, यानी कि विधि के सामने सभी व्यक्ति समान है, ये बताया गया है अनुच्छेद चौदह में। आइए बढ़ते हैं आगे। अनुच्छेद पंद्रह है, धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का प्रतिषेध, यानी कि किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा, अनुच्छेद पंद्रह में ये बताया गया है। अनुच्छेद सोलह है, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, यानी कि नौकरियों में सभी व्यक्ति के लिए समान अवसर हैं, ये बताया गया है अनुच्छेद सोलह में। लेकिन इसी अनुच्छेद में नौकरियों में आरक्षण की व्यवस्था के बारे में भी बताया गया है। एस सी एस टी को जो आरक्षण दिया जाता है उसका उल्लेख अनुच्छेद सोलह में ही किया गया है।
अनुच्छेद सत्रह है अस्पृश्यता का अंत। अस्पृश्यता यानी कि स्पर्श ना करना, छुआछूत, छुआछूत का अंत अनुच्छेद सत्रह में बताया गया है। अनुच्छेद उन्नीस, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी कि बोलने का अधिकार, अपने विचारों को अभिव्यक्त करने का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस के तहत प्राप्त है और इसी अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद इक्कीस, मोस्ट इंपोर्टेंट अनुच्छेद है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, ये इस अनुच्छेद का नाम है और इसी अनुच्छेद में जीवन जीने का अधिकार और निजता का अधिकार छिपा हुआ है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि जीवन का अधिकार या फिर निजता का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत लिखित है। सीधे तौर पर नहीं लिखा गया है, लेकिन अनुच्छेद इक्कीस के सेंस में जीवन का अधिकार और निजता का अधिकार शामिल है। आगे है अनुच्छेद इक्कीस ए, जिसमें शिक्षा के अधिकार के बारे में बताया गया है। अच्छा, जिस भी अनुच्छेद के साथ कैपिटल ए बी सी मिले अर्थात कैपिटल अल्फ़ाबेट मिले तो समझ जाना वो अनुच्छेद संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है। और अनुच्छेद इक्कीस ए यानी कि इसे भी संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है। किस संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है? छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो के तहत अनुच्छेद इक्कीस ए को जोड़ा गया है और इसमें शिक्षा के अधिकार के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद इक्कीस ए कहता है छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार प्राप्त है। याद रखें, इस अनुच्छेद को बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अनुच्छेद पच्चीस, अंतःकरण की ओर धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता। अगर आप किसी धर्म को मानना चाहते हैं या फिर नहीं मानना चाहते, ये आपका अधिकार है, जो कि अनुच्छेद पच्चीस में उल्लेखित है। अगर आप किसी धर्म को मानते हैं तो आप उसमें लिखी गई बातों के अनुसार आचरण कर सकते हैं, उसका प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं, जो कि अनुच्छेद पच्चीस में उल्लेखित है। अनुच्छेद तीस, शिक्षण संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार। अल्पसंख्यक वर्ग कौन है? जिनकी संख्या कम है उन्हीं को अल्पसंख्यक बोला जाता है। और भारत में हिंदू धर्म के अलावा जो अन्य धर्म हैं उनको अल्पसंख्यक माना गया है, जैसे कि मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये सारे के सारे अल्पसंख्यक वर्ग हैं। तो ये अपने शिक्षण संस्थानों की स्थापना कर सकते हैं और साथ ही साथ उनका प्रशासन भी कर सकते हैं। ये उनका मौलिक अधिकार है और अनुच्छेद तीस में इसका उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद बत्तीस, बहुत ही Mahatvpurn anuchchhed है, मौलिक अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए रिट सहित उपचार। अनुच्छेद बत्तीस को ही संवैधानिक उपचारों का अधिकार बोला गया है और डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने इसी अनुच्छेद को भारतीय संविधान की आत्मा कहा था। अनुच्छेद बत्तीस के तहत सर्वोच्च न्यायालय पांच प्रकार की रिट जारी कर सकता है: बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण और अधिकार परीक्षा। तो अनुच्छेद बत्तीस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ज़रूर याद रखें। नेक्स्ट अनुच्छेद है अनुच्छेद चालीस, जिसका उल्लेख भारतीय संविधान के भाग चार में जो डी पी एस पी अर्थात राज्य के नीति निर्देशक तत्व उल्लेखित है उनमें किया गया है। अच्छा, मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में एक मूल अंतर यही है कि मौलिक अधिकार सर्वोच्च न्यायालय या फिर उच्च न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय है, अर्थात जिस भी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है वो सर्वोच्च न्यायालय या फिर उच्च न्यायालय में जा सकता है।
लेकिन जो डी पी एस पीज़ हैं वो सर्वोच्च न्यायालय या फिर उच्च न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, यानी कि अगर डी पी एस पी का उल्लंघन होता है तो उसके आधार पर सर्वोच्च न्यायालय या फिर उच्च न्यायालय में नहीं जाया जा सकता। अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायतों के संगठन की व्यवस्था करता है, यानी कि राज्य को ये निर्देश दिए गए हैं। यहाँ पर राज्य से तात्पर्य देश से है। राज्य ये व्यवस्था करेगा कि हर गांव में ग्राम पंचायतों का गठन किया जाए। ये व्यवस्था अनुच्छेद 40 में की गई है। अनुच्छेद 44 नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता के लिए निर्देश। अनुच्छेद 44 में ही समान नागरिक संहिता के बारे में बताया गया है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि समान नागरिक संहिता का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 44 में। समान नागरिक संहिता का मतलब क्या होता है? देखिए, वर्तमान में क्या है, सभी धर्मों में विवाह, तलाक या फिर गोद लेने से संबंधित कानून अलग-अलग हैं लगभग सभी धर्मों में। लेकिन जहाँ पर भी समान नागरिक संहिता अप्लाई की जाती है वहाँ पर इन सबसे संबंधित, यानी कि शादी है या फिर तलाक या फिर गोद लेने से संबंधित जो नियम हैं वो सभी के सभी समान होंगे सभी धर्मों के लिए। ये है समान नागरिक संहिता और इसका उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 44 में किया गया है। अनुच्छेद 45 छः वर्षों से कम आयु वाले बालकों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा के लिए निर्देश, ये अनुच्छेद 45 में उल्लेखित है। आइए बढ़ते हैं अगले अनुच्छेद की ओर। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 50 कार्यपालिका से न्यायपालिका के पृथक्करण के लिए निर्देश, यानी कि कार्यपालिका और न्यायपालिका को अलग-अलग रखा जाएगा अनुच्छेद 50 के तहत। अनुच्छेद 51 अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिव्यक्ति के लिए निर्देश, यानी कि भारत की अंतर्राष्ट्रीय शांति नीति का उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 51 में किया गया है। अनुच्छेद इक्यावन ए, यानी कि इसे संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है क्योंकि इसके साथ कैपिटल ए आ गया। और इसको किस संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है? बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत अनुच्छेद इक्यावन ए को जोड़ा गया है, जिसमें मौलिक अधिकारों का उल्लेख है और वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल ग्यारह मौलिक अधिकार हैं। मौलिक अधिकारों को सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया है और इनका उल्लेख भाग चार में, भाग चार ए में अनुच्छेद इक्यावन ए में मिलता है। आगे है अनुच्छेद इकसठ, राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया का उल्लेख अनुच्छेद इकसठ में किया गया है। अगर राष्ट्रपति संविधान के अनुसार काम नहीं करता है, संविधान का अतिक्रमण करता है, तो उन पर महाभियोग की प्रक्रिया चलाकर उनको पद से हटाया जा सकता है, जिसका उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद इकसठ में किया गया है। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद बहत्तर, मोस्ट इंपोर्टेंट अनुच्छेद है ये। इसमें बताया गया है कि दंडादेशों के क्षमा, निलंबन, परिहार या लघुकरण की राष्ट्रपति की शक्ति, यानी कि अनुच्छेद बहत्तर में राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति का उल्लेख किया गया है। और कौन-कौन सी शक्ति है राष्ट्रपति के पास इस अनुच्छेद के तहत? क्षमा करने की शक्ति, लघुकरण, परिहार, विराम और परिविलंबन करने की शक्ति। क्षमा का मतलब होता है दोषी को पूर्णतः मुक्त कर देना। लघुकरण का मतलब होता है दंड के स्वरूप में परिवर्तन करना, जैसे कि अगर किसी व्यक्ति को मृत्युदंड दिया गया है तो बदलकर आजीवन कारावास कर देना, उसको बोलेंगे लघुकरण।
परिहार का मतलब होता है दंड की अवधि को कम करना, जैसे कि दो वर्ष के कारावास को एक वर्ष में बदल देना, इसको हम बोलेंगे परिहार। विराम का मतलब है विशेष परिस्थितियों में मूल सज़ा के प्रावधान को बदलना, जैसे कि अगर कोई महिला गर्भवती है तो उसकी सज़ा को माफ़ कर देना या फिर उसी, उसकी सज़ा को कम कर देना, इसको बोला जाएगा विराम। प्रविलंबन का मतलब होता है किसी सज़ा पर रोक लगाना, जैसे कि मृत्युदंड पर रोक लगा दी जाती है तो उसको हम बोलेंगे प्रविलंबन, ठीक है। तो अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्राप्त है। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, आप इसे ज़रूर याद रखें। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद चौहत्तर। इसमें बताया गया है कि राष्ट्रपति की सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगा। अनुच्छेद पचहत्तर, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा और प्रधानमंत्री की सलाह पर शेष मंत्रियों की नियुक्ति करेगा। ये व्यवस्था की गई है अनुच्छेद पचहत्तर में। तो याद रखें, प्रधानमंत्री की और प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्रिपरिषद की नियुक्ति कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति करता है। और इसी अनुच्छेद में, अनुच्छेद पचहत्तर में ही बोला गया है कि मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 110। इसमें धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। मोस्ट इंपोर्टेंट अनुच्छेद है भी। धन विधेयक की परिभाषा किस अनुच्छेद में मिलती है? अनुच्छेद 110 में। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये कौन डिसाइड करता है? लोकसभा अध्यक्ष डिसाइड करता है। अनुच्छेद 112 है, इसमें वार्षिक वित्तीय विवरण का उल्लेख किया गया है और इसका मतलब बजट ही होता है। देखिए, हमारे संविधान में बजट शब्द का उल्लेख नहीं है, बजट के स्थान पर वार्षिक वित्तीय विवरण का उल्लेख किया गया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में। अनुच्छेद 123, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है। संसद के सत्र में न होने पर राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति अनुच्छेद 123 में उल्लेखित है। यानी कि जब संसद का कोई सत्र ना हो, संसद के तीन सत्र होते हैं ना, शीतकालीन, बजट सत्र और ग्रीष्मकालीन। अगर कोई भी संसद, अगर कोई भी सत्र नहीं चल रहा है, एक प्रकार से संसद बंद पड़ी है, संसद अपना काम नहीं कर रही है, आप ऐसे समझ सकते हैं। अगर उस परिस्थिति में कोई कानून बनाना पड़ जाए तो वो कानून कौन बनाएगा? राष्ट्रपति बनाएगा एक अध्यादेश जारी करके। और उस कानून की शक्ति उतनी ही होगी जितनी की संसद द्वारा बनाए गए कानून की होती है। तो याद रखें, राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्ति का उल्लेख किस अनुच्छेद में मिलता है? अनुच्छेद 123 में। अनुच्छेद 143, उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति। यानी कि अगर राष्ट्रपति को लगता है कि विधि से संबंधित या फिर कानून से संबंधित कोई सलाह ले लेनी, कोई सलाह ले लेनी चाहिए उच्चतम न्यायालय से, तो वो ले सकते हैं अनुच्छेद 143 का प्रयोग करते हुए। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 155। इसमें राज्यपाल की नियुक्ति के बारे में बताया गया है और राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति। अनुच्छेद 161, दंडादेशों में क्षमा, निलंबन, परिहार या लघुकरण की राज्यपाल की शक्ति। यानी कि राज्यपाल की क्षमादान की शक्ति का उल्लेख अनुच्छेद 161 में किया गया है।
और राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति का उल्लेख अनुच्छेद बहत्तर में किया गया है। राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति और राज्यपाल की क्षमादान की शक्ति में एक मेन अंतर यही है कि राष्ट्रपति मृत्युदंड को क्षमा कर सकता है, माफ़ कर सकता है, लेकिन राज्यपाल मृत्युदंड को माफ़ नहीं कर सकता। आप ये अंतर ज़रूर याद रखें। अनुच्छेद एक इसमें राज्यपाल की सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद की व्यवस्था की गई है। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर, राज्यों में विधान परिषदों का उत्सादन या सृजन करना। विधानमंडल में विधानसभा और विधान परिषद होती है। कई राज्यों में विधान परिषद है, लेकिन बहुत सारे राज्यों में विधान परिषद नहीं है, केवल और केवल विधानसभा है। अगर किसी राज्य में विधान परिषद को बनाना है या फिर बनी हुई विधान परिषद को समाप्त करना है, अर्थात उसका विघटन करना है, तो अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत ऐसा किया जा सकता है। अनुच्छेद 200, विधेयकों पर अनुमति देने की राज्यपाल की शक्ति। आप सभी जानते हैं जब कोई विधेयक विधानमंडल में पारित हो जाता है, यानी कि विधानसभा और विधान परिषद में, फिर वो राज्यपाल के पास जाता है। राज्यपाल कौन-कौन से एक्शन ले सकता है उस विधेयक पर, इसका उल्लेख किया गया है अनुच्छेद 200 में। अनुच्छेद 213 है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है। विधानमंडल के सत्र में न होने पर राज्यपाल के अध्यादेश जारी करने की शक्ति। राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्ति का उल्लेख अनुच्छेद 123 में किया गया है और राज्यपाल के अध्यादेश जारी करने की शक्ति का उल्लेख अनुच्छेद 213 में किया गया है। जब विधानमंडल सत्र में नहीं होता है और उस समय अगर कोई कानून बनाना पड़ जाए तो राज्यपाल अध्यादेश जारी करके वो कानून बनाएगा और उस कानून की शक्ति विधानमंडल द्वारा बनाए गए कानून के बराबर ही होगी। अगला है अनुच्छेद 226, मोस्ट इंपोर्टेंट अनुच्छेद है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। उच्च न्यायालय की रिट निकालने की शक्ति। देखिए अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय रिट जारी कर सकता है, पांच प्रकार की रिट, और अनुच्छेद 226 के तहत हाई कोर्ट रिट जारी कर सकते हैं। आप इन दोनों अनुच्छेदों को ऐसे याद रखना, अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट और अनुच्छेद 226 के तहत हाई कोर्ट रिट जारी करते हैं। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए ए, कैपिटल ए ए आ गया, यानी कि इसको संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है। और किस संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है? उनहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए ए को जोड़ा गया है और इसमें दिल्ली के संबंध में विशेष उपबंध किया गया है। इसी में यह बोला गया है कि दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र है। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद दो सौ उनचास, मोस्ट इंपोर्टेंट अनुच्छेद है ये भी। इसमें बताया गया है राज्य सूची के विषय के संबंध में राष्ट्रीय हित में कानून बनाने की संसद की शक्ति। इसको ध्यान से समझना। आप सभी जानते हैं हमारे देश के संविधान में वर्तमान में बारह अनुसूचियां हैं। जो सातवीं अनुसूची है उसमें तीन प्रकार की सूचियां दे रखी हैं, राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची। राज्य सूची पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकारों को है, संघ सूची पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार को है अर्थात संसद को है, और समवर्ती सूची पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र और राज्य दोनों को है।
राज्य सूची पर कानून कौन बनाता है? राज्य सरकारें। लेकिन अगर राज्य सूची का कोई विषय राष्ट्रीय हित का है, राष्ट्रीय महत्व का है, तो उस पर कानून बना सकती है संसद। इसका उल्लेख किया गया है अनुच्छेद दो सौ उनचास में। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद दो सौ बासठ। इसमें बताया गया है अंतर्राज्यीय नदियों या नदी घाटियों के जल संबंधी विवादों का न्याय निर्णय। आप सभी जानते हैं नदियों से संबंधित वाद विवाद अक्सर चर्चा में रहते हैं, इसलिए हमने ये अनुच्छेद लिया है। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, इसमें अंतर्राज्यीय परिषद के संबंध में उपबंध मिलता है। अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना क्यों की गई है? ताकि केंद्र और राज्यों के बीच समन्वय स्थापित किया जा सके। तो याद रखें, अंतर्राज्यीय परिषद के बारे में अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में बताया गया है। अगला है अनुच्छेद दो सौ अस्सी, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये भी। इसमें वित्त आयोग के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद दो सौ अस्सी में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है और वित्त आयोग का गठन कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति। वर्तमान में पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है, जिसके अध्यक्ष हैं एन के सिंह। आइए बढ़ते हैं आगे। अनुच्छेद तीन सौ ए यानी कि कैपिटल ए आ गया और इसको भी संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है। किस संविधान संशोधन के माध्यम से? चौवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से। देखिए, संपत्ति का अधिकार पहले एक मौलिक अधिकार होता था। चौवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में इसे मूल अधिकारों की सूची से हटाकर कानूनी अधिकार बना दिया गया और वर्तमान में इसका उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ ए में मिलता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है, आप ज़रूर याद रखें। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद तीन सौ ग्यारह है। राज्य या संघ के अधीन सिविल हैसियत में नियोजित व्यक्तियों का पदच्युत किया जाना, पद से हटाया जाना या फिर पदावनत करना। यानी कि जो संघ और राज्य के सिविल सेवक हैं, अगर उनको पद से हटाना है या फिर उनकी रैंक में कमी करनी है तो वो अनुच्छेद एक तीन सौ ग्यारह के तहत किया जाएगा। आगे है अनुच्छेद तीन सौ बारह है, अखिल भारतीय सेवाओं का गठन। जो आई ए एस, I P S या फिर I F S सेवाएं हैं, ये सभी की सभी अखिल भारतीय सेवाएं हैं और इनका गठन अनुच्छेद तीन सौ बारह के तहत किया जाता है। और इनके लिए भर्ती कौन करवाता है या फिर इनकी परीक्षा का आयोजन कौन करवाता है? यूपीएससी। यूपीएससी के बारे में बताया गया है अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह में। अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह है जो ये संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग के गठन की व्यवस्था करता है। यानी कि जो यूपीएससी है या फिर स्टेट पीसीएस है, उनके गठन का प्रावधान अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह में किया गया है। आगे है अनुच्छेद तीन सौ चौबीस, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। निर्वाचनों के अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण का निर्वाचन आयोग में निहित होना। यानी कि निर्वाचन से संबंधित जितनी भी गतिविधियां हैं वो निर्वाचन आयोग के द्वारा की जाएगी। इसका उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में किया गया है। अनुच्छेद तीन सौ तीस, लोकसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण।
एससी और एसटी को आरक्षण दिया गया है लोकसभा में अनुच्छेद 330 के तहत, और ये आरक्षण जनसंख्या के अनुपात के आधार पर दिया गया है। यानी कि अगर कहीं पे एससी एसटी की जनसंख्या ज़्यादा है तो वहाँ पर इनकी सीट भी ज़्यादा होगी। ये व्यवस्था की गई है अनुच्छेद 330 में। अनुच्छेद 338 राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 338 में। और अनुच्छेद 338 ए यानी कि इसको संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है। और किस संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है? नवासीवें संविधान संशोधन के माध्यम से वर्ष 2003 में अनुच्छेद 338 ए को जोड़ा गया है, जिसमें राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के बारे में बताया गया है। आगे बढ़ते हैं, अनुच्छेद 340, इसमें पिछड़े वर्गों की दशाओं के अन्वेषण के लिए आयोग की नियुक्ति की गई है। यानी कि पिछड़े वर्गों से संबंधित आयोग अनुच्छेद 340 में बताया गया है। आप इन तीनों अनुच्छेदों को इकट्ठा याद रखना। अनुच्छेद 338 में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद 338 ए में राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के बारे में बताया गया है और अनुच्छेद 340 में पिछड़े वर्गों से संबंधित आयोग का उल्लेख मिलता है। अनुच्छेद 350, इसमें बताया गया है कि प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा, शिक्षा की सुविधाएं दी जाएगी। यानी कि जो प्राथमिक स्तर की शिक्षाएं हैं वो मातृभाषा में दी जाएगी अनुच्छेद 350 के तहत। अनुच्छेद तीन सौ बावन मोस्ट इम्पोर्टेंट अनुच्छेद है। इसमें राष्ट्रीय आपातकाल की व्यवस्था की गई है। अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में बताया गया है और भारत में अब तक तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल का प्रयोग किया गया है, वर्ष उन्नीस सौ बासठ में, वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में और वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में। अगला है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाने की दशा में उपबंध, यानी कि राष्ट्रपति शासन का उल्लेख अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में किया गया है। अगर कोई राज्य संविधान के अनुरूप अपनी गतिविधियां नहीं संचालित कर पा रहा है तो वहां पर राष्ट्रपति के द्वारा राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाता है, जिसका उल्लेख अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में किया गया है। आगे है अनुच्छेद तीन सौ साठ, इसमें वित्तीय आपातकाल के बारे में बताया गया है और भारत में एक बार भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है। ये बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि वित्तीय आपातकाल तब लगता है जब किसी देश के पास पैसा बहुत ही कम रह जाता है, बहुत ही कम रह जाता है। तो वित्तीय आपातकाल का उल्लेख अनुच्छेद 360 में किया गया है। अब इन तीन अनुच्छेदों को भी इकट्ठा याद रखना। अनुच्छेद तीन सौ, अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल का उल्लेख है, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन का उल्लेख है और अनुच्छेद 360 में वित्तीय आपातकाल के बारे में बताया गया है। आगे है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, मोस्ट इंपोर्टेंट अनुच्छेद है। संविधान का संशोधन करने की संसद की शक्ति और उसके लिए प्रक्रिया, यानी कि अगर संविधान में संशोधन करना है अर्थात संविधान में कुछ बदलाव करना है तो संसद द्वारा किया जाएगा और इसको किस प्रकार से किया जा सकता है अर्थात संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया कौन-कौन सी है उसका उल्लेख भी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किया गया है। वैसे संविधान संशोधन की प्रक्रिया हमने कहाँ से ली है? दक्षिण अफ्रीका के संविधान से।
आगे है अनुच्छेद 108, मोस्ट इंपोर्टेंट अनुच्छेद है ये भी। इसमें संयुक्त अधिवेशन के बारे में बताया गया है। संयुक्त अधिवेशन कब बुलाया जाता है? जब लोकसभा और राज्यसभा किसी कानून या फिर किसी विधि को लेकर एकमत नहीं है, अर्थात सहमत नहीं है, तो उस समय राष्ट्रपति के द्वारा संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है और संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष द्वारा की जाती है। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद। अब आइए यहाँ से जो प्रश्न बन सकते हैं एग्जाम में, जो महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं उनके बारे में पढ़ लेते हैं। पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का प्रतिषेध किया गया है? इसका सही जवाब होगा अनुच्छेद 15। याद रखें, अनुच्छेद 15 के तहत धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या फिर जन्म स्थान के आधार पर किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय किस अनुच्छेद के तहत मौलिक अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए रिट जारी कर सकता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, अनुच्छेद 32। अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय मूल अधिकारों को प्रवर्तित करने के लिए अर्थात मूल अधिकारों को लागू करवाने के लिए रिट जारी कर सकता है। और इसी अनुच्छेद को डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भारतीय संविधान की आत्मा कहा था। और इस अनुच्छेद का नाम क्या है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार। आइए बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, किस अनुच्छेद में वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है? इसका सही जवाब होगा अनुच्छेद 19। याद रखें, अनुच्छेद 19 में वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में बताया गया है और इसी अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में शिक्षा के अधिकार का प्रावधान किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, अनुच्छेद 21 ए में शिक्षा के अधिकार के बारे में बताया गया है। और इस अनुच्छेद को बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। और इसमें बोला गया है कि 6 से लेकर 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा दी जाएगी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जीवन का अधिकार उल्लेखित है? ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, अनुच्छेद 21। अनुच्छेद 21 में जीवन का अधिकार उल्लेखित है। वैसे इस अनुच्छेद का नाम है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। इसी अनुच्छेद की सेंस में जीवन का अधिकार और निजता का अधिकार उल्लेखित है। अगला प्रश्न है, अस्पृश्यता का अंत भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत उल्लेखित है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन, ऑप्शन डी, यानी कि अनुच्छेद 17। अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता के अंत या फिर छुआछूत के अंत के बारे में बताया गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य को ग्राम पंचायतों के गठ-, संगठन हेतु निर्देश देता है? इसका सही जवाब होगा अनुच्छेद 40, अर्थात ऑप्शन बी सही है। अनुच्छेद 40 में कहा गया है कि राज्य को ग्राम पंचायतों का गठन करना चाहिए। ये अनुच्छेद 40 में उल्लेखित है और ये अनुच्छेद 40 है जो डीपीएसपी अर्थात राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आता है।
अगला प्रश्न, राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति का उल्लेख किस अनुच्छेद में मिलता है? इसका सही जवाब होगा अनुच्छेद बहत्तर में। याद रखिए, अनुच्छेद बहत्तर में राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, समान नागरिक संहिता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी अनुच्छेद चौवालीस में। मोस्ट इंपोर्टेंट अनुच्छेद है ये, आप इसे ज़रूर याद रखें। अनुच्छेद चौवालीस में समान नागरिक संहिता के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए अनुच्छेद इकसठ। अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया का उल्लेख मिलता है। अगला प्रश्न है, कार्यपालिका से न्यायपालिका के पृथक्करण की बात किस अनुच्छेद में की गई है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी अनुच्छेद 50 में। अनुच्छेद 50 में कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग रखने की व्यवस्था की गई है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के सलाह पर मंत्रिपरिषद की नियुक्ति करता है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन, ऑप्शन डी यानी कि अनुच्छेद 75। अनुच्छेद 75 के तहत राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर पूरे के पूरे मंत्रिपरिषद की नियुक्ति करता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दिल्ली के संबंध में विशेष उपबंध किया गया है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस ए ए, और इसको उनहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया था। इसमें कहा गया है कि दिल्ली को एनसीआर अर्थात नेशनल कैपिटल रीजन के नाम से जाना जाएगा। अगला प्रश्न है, संसद के सत्र में न होने पर राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन, ऑप्शन बी यानी कि अनुच्छेद 123। याद रखें, अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। अगला प्रश्न है, लोकसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? इसका सही जवाब है ऑप्शन, ऑप्शन बी यानी कि अनुच्छेद 330 में। याद रखें, लोकसभा में एस सी एस टी को जो आरक्षण दिया गया है उसका उल्लेख अनुच्छेद 330 में किया गया है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति किस अनुच्छेद का प्रयोग करते हुए उच्चतम न्यायालय से परामर्श कर सकता है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी अनुच्छेद 143। याद रखें, अनुच्छेद 143 के तहत राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय से परामर्श कर सकता है। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन, ऑप्शन सी यानी कि अनुच्छेद 338 में। अनुच्छेद 338 में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के बारे में बताया गया है।
अगला प्रश्न है, धन विधेयक की परिभाषा भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दी गई है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, अनुच्छेद 110 में। अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये कौन डिसाइड करता है? लोकसभा का अध्यक्ष। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, संपत्ति के अधिकार का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, अनुच्छेद 300 ए, और इसको चौवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से वर्ष 1978 में जोड़ा गया था। पहले संपत्ति का अधिकार एक मौलिक अधिकार था, लेकिन वर्तमान में ये कानूनी अधिकार है और इसका उल्लेख अनुच्छेद 300 ए में किया गया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, अनुच्छेद 338 ए। याद रखें, अनुच्छेद 338 ए के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है और अनुच्छेद 338 में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के बारे में बताया गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वित्त आयोग के बारे में बताया गया है? इसका सही जवाब होगा अनुच्छेद 280 में। अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग के बारे में बताया गया है। वित्त आयोग राष्ट्रपति के द्वारा गठित किया जाता है और वर्तमान में पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है, जिसके अध्यक्ष हैं एन के सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, अनुच्छेद तीन सौ बावन। अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। अगला प्रश्न है, किस अनुच्छेद में अंतर्राज्यीय परिषद के संबंध में उपबंध किया गया है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, यानी कि अनुच्छेद दो सौ तिरसठ। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के तहत अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया जाता है ताकि राज्य और केंद्र में, राज्य और केंद्र में समन्वय स्थापित किया जा सके। अगला प्रश्न है, राज्य में संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है? यह भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लगाया जा, राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है अगर किसी राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो जाता है। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्य सूची के विषय के संबंध में राष्ट्रीय हित में कानून बनाने की संसद की शक्ति का उल्लेख किया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत। यानी कि अनुच्छेद दो सौ उनचास में यह बताया गया है कि अगर कोई विषय, अगर राज्य सूची का कोई विषय राष्ट्रीय महत्व का है तो उस पर कानून बना सकती है संसद। अगला प्रश्न है, वित्तीय आपात के बारे में उपबंध किस अनुच्छेद में किया गया है? इसका सही जवाब होगा अनुच्छेद 360 में, यानी कि ऑप्शन सी सही है। अनुच्छेद 360 में वित्तीय आपातकाल के बारे में बताया गया है, अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में बताया गया है और अनुच्छेद 356 में राष्ट्रपति शासन के बारे में बताया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपके लिए है और इसका सही जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान किया गया है? इसके ऑप्शंस हैं अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, अनुच्छेद तीन सौ साठ या फिर अनुच्छेद एक सौ आठ। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप इस प्रश्न का सही जवाब ज़रूर दें और ये वीडियो कैसी लगी है ये भी ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करना न भूलें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें।